हेलो दोस्तों, study everytime चैनल पर आपका स्वागत है। मैं निखिल यादव आपका स्वागत कर, करता हूं दोस्तों, क्योंकि काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि सर आपका नाम क्या है, तो my YouTube channel study every time पर आपका स्वागत है। अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना, जिससे आने वाले नेक्स्ट वीडियो आपको मिल सके। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना वीडियो को, वीडियो को लाइक किया करें दोस्तों, क्योंकि मैं आपके लिए पल पल की अपडेट लाते रहते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखा करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किया करें। तो दोस्तों मैं यूपी पुलिस उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ की मेरिट को लेकर के बहुत बड़े सर्वे के आधार पर इस वीडियो को बना रहा हूं, क्योंकि बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि सर कितने नंबर पर admit card बच्चों के खुले हैं, हमारे तो admit card नहीं खुल पाए, हमने देख नहीं पाए कितने नंबर से शुरू थे। तो वो दोस्तों चिंता ना करें, जिन्होंने admit card अपने देख नहीं पाए, उनको पता नहीं चल पाया, क्योंकि मैं बहुत जल्द ही जिनके admit card नहीं आए हैं वो भी admit card आ जाएंगे। तो इस वीडियो के में हम चर्चा करते हैं, आप वीडियो को लास्ट तक बने रहें, बिल्कुल वीडियो को स्किप मत करना। अगर आपने वीडियो को स्किप कर दिया तो कोई भी आपका महत्वपूर्ण बिंदु छूट सकता है इस वीडियो के अंदर। वीडियो को पूरा देखना। तो मैं बताता हूँ यूपी पुलिस उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ की मेरिट कितने जाने वाली है। और हमने नया सर्वे किया है, हमने काफ़ी बच्चों से कांटेक्ट किया जो हमारे छात्र थे, स्टूडेंट, और जो भी छात्र थे मैंने उनको फ़ोन पर ट्राई किया, बात भी की, उन्होंने मुझे बताया और मुझे मैसेज भी किया और admit card भी मेरे व्हाट्सअप नंबर पर डाले। तो दोस्तों नए सर्वे के आधार पर जिन छात्रों के रजिस्ट्रेशन नंबर शुरू थे वो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक हज़ार और दस हज़ार, और इन इन शिफ्टों के ये admit card खुले थे। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जिन बच्चों के दस या फिर सौ नंबर से शुरू थे उन बच्चों के admit card नहीं खुले, वहाँ पर सिर्फ डिटेल ही शो हो रही थी। तो दोस्तों जिनकी डिटेल शो हो रही थी वो भी चिंता ना करें, और जिन बच्चों का ये admit card दस हज़ार और एक हज़ार से शुरू था तो आप देख लीजिए, मैं शिफ्ट वाइज आपको बताऊंगा। सत्ताईस की शिफ्ट एक सौ साठ नंबर और ये सत्ताईस की सेकंड एक सौ पैंसठ, अट्ठाईस की फर्स्ट एक सौ उनसठ और अट्ठाईस की सेकंड एक सौ चौवन। तो इस बार आप देख लो आपकी मेरिट उम्मीद से भी कम जाने वाली है। तो वीडियो को साथ अंत तक बने, लास्ट तक देखना, क्योंकि मैं आपको फुल डिटेल के साथ बताऊंगा प्रूफ के साथ। दोस्तों वीडियो को शेयर करना, वीडियो को लाइक करना। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमने सर्वे किया था आपके मेरिट के आधार पर, आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों हमने जो सर्वे किया था वो मेरिट के आधार पर सर्वे किया था, कितने क्वेश्चन बन रहे थे बच्चों के, कितने नंबर आ रहे थे। तो सर्वे पर आप देख सकते हैं जिन बच्चों के सत्ताईस शिफ्ट की मीटिंग में एक सौ साठ जनरल जो क्वेश्चन थे वो 160 नंबर यानी कि 80 क्वेश्चन यानी प्लस माइनस तीन कर लो। इस 80 क्वेश्चन से भी नीचे कम से कम पिचहत्तर क्वेश्चन, सतहत्तर क्वेश्चन, अस्सी क्वेश्चन वालों के भी जनरल कैटेगरी में एडमिट कार्ड शो हो रहे थे, वो भी सतहत्तर, वो भी सत्ताईस की फर्स्ट शिफ्ट में। आप यहाँ पर देख सकते हैं, इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आपकी मेरिट जो है वो इस बार कितनी कम जाने वाली है। अब बात करते हैं सत्ताईस की सेकंड शिफ्ट, जो एक सौ पैंसठ नंबर ओबीसी के अंदर, आप देख लीजिए एक सौ पैंसठ नंबर ओबीसी के अंदर एडमिट कार्ड शो हुए थे। बच्चों ने हमें बताया फ़ोन करके कि सर हमारे भी एडमिट कार्ड एक सौ पैंसठ नंबर ओबीसी पर खुल रहे हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख लीजिए, जिन जिन बच्चों के एडमिट कार्ड खुले हैं वो निसंकोच निसंकोच होकर के मन में शांति बनाए रखें, क्योंकि उनका एडमिट कार्ड दोबारा से आएगा और वो पक्का अपना सौ परसेंट नंबर इस भर्ती में शामिल हैं। इससे ही अनुमान लगाया जा सकता है कि आपकी इस बार मेरिट उम्मीद से भी बहुत कम जाने वाली है। आप देख सकते हैं जिन बच्चों के 210 नंबर थे या 220 नंबर थे वो भी इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस वाली भर्ती के अंदर रह गए थे। और जिन बच्चों के पिचासी क्वेश्चन या अट्ठासी क्वेश्चन सही थे आज वो पास हो गए, क्योंकि उनको 30 से 50 55 नंबर का नॉर्मलाइजेशन मिला था। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, मेरा एक दोस्त था यानी मेरा स्टूडेंट्स, जो उसके अट्ठासी क्वेश्चन सही थे और उसको कम से कम 40 नंबर का नॉर्मलाइजेशन मिला और नॉर्मलाइजेशन 19 की फर्स्ट शिफ्ट में उसको मिला। मिलने के बाद उसका डी बी पी एफ टी हुआ, उसने पेट भी क्वालिफाई क्वालिफाई किया, मगर उसकी किस्मत ने साथ नहीं दिया और वो मेडिकल में बाहर हो गया। मेडिकल में उसके पाए पर नस निकल आई, इस वजह से वो मेडिकल में फेल कर दिया दोस्तों। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अट्ठासी क्वेश्चन पर पीएससी में सिलेक्शन हुआ था, उस बंदे के 218 नंबर आए थे, वो भी फर्स्ट मेरिट के अंदर। अब एक बंदा और था जिसके पचासी क्वेश्चन सही थे, उसको 55 नंबर मिले 19 की फर्स्ट शिफ्ट में। उसने भी D B P F T qualify किया और पेट क्वालिफाई करने के बाद वो पीएससी में सिलेक्ट हो गया। तो दोस्तों मैंने आपको दो बच्चे यहाँ पर दिखा दीजिए, दिखा दिए कम से कम। आप देख सकते हैं कि पिचासी और अट्ठासी क्वेश्चन वाले पिछली बार सिलेक्ट हुए थे। जिन बच्चों के 220, 210 नंबर थे वो भी सिलेक्ट नहीं हुए। तो सबसे बड़ा कारण था इस नॉर्मलाइजेशन का कि नॉर्मलाइजेशन आपकी किस्मत बदल सकती है। तो दोस्तों आप और भी यहाँ पर देखिए, 28 की फर्स्ट शिफ्ट में एक सौ उनसठ नंबर पर भी एडमिट कार्ड शो हुए हैं बच्चों के, जिनके एक हज़ार और दस हज़ार से स्टार्टिंग है रजिस्ट्रेशन नंबर की, उनके ही रजिस्ट्रेशन यहाँ पर नंबर खुले थे, उनका ही एडमिट कार्ड यहाँ पर शो हो रहा था। बाकी दस, सौ और जितने भी ये रजिस्ट्रेशन शुरू हुए थे उनका एडमिट कार्ड यहाँ पर शो नहीं हो रहा था। मैं यहाँ पर क्लियर कर देना चाहता हूँ, हमारी टीम ने काफ़ी रिसर्च की और काफ़ी बच्चों से कांटेक्ट किया, फ़ोन किया, उनसे पूछा कि कितने कितने बच्चों के यहाँ नंबर बन रहे हैं। हमने 2000 बच्चों पे कम से कम सर्वे किया, उसके बाद हम ये वीडियो आपके लिए काफ़ी मेहनत से लेकर के आए हैं। तो दोस्तों वीडियो को शेयर करना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करना। वीडियो को लाइक का 200 टारगेट है। अगर दोस्तों दोस्तों इस वीडियो के अंदर 200 लाइक्स आती हैं तो मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा, क्योंकि आप वीडियो को पसंद कर रहे हैं। और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना, क्योंकि study everytime चैनल के आपको पल पल की अपडेट लाता रहता है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत जल्दी ही जिनके एडमिट कार्ड नहीं आए हैं और जिनके एडमिट कार्ड आ चुके हैं, ये पक्का कंफर्म हो गया है कि यहाँ पर आपके 100% ये एडमिट कार्ड दोबारा से आएंगे, क्योंकि एडमिट कार्ड आपके दो दो बार रिलीज हुए हैं। पहले बार बार आया था तो वो बार कोड ना था, दूसरी बार बार कोड के द्वारा ये एडमिट कार्ड आपके बन के आए थे। वही सेम इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस वाले में एडमिट कार्ड था, वही इस बार एडमिट कार्ड दोबारा से आया है दोस्तों। तो आप ये मान लीजिए अपना पक्का नंबर समझें, जिनका एडमिट कार्ड नहीं खुला है तो वो मुझे सुनने में आ रहा है कि आपकी जो लिंक है वो चार से पाँच तारीख में समथिंग एक्टिवेट हो तक हो सकती है। दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जैसे ही भर्ती बोर्ड की कंपनी का चयन होगा, जैसे ही आपके एडमिट कार्ड आना शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों समय अब बहुत कम बचा है। अब हम बात करते हैं अट्ठाईस की सेकंड शिफ्ट की बात। तो यहाँ पर देख सकते हैं डेढ़ सौ क्वेश्चन, यानी डेढ़ सौ क्वेश्चन नहीं, पचहत्तर क्वेश्चन डेढ़ सौ नंबर पर भी एडमिट कार्ड जनरल कैटेगरी के हुए हैं। यहाँ पर सबसे बड़ी बात है, आप देख सकते हैं जिस जनरल कैटेगरी अगर डेढ़ सौ नंबर पर अगर एडमिट कार्ड खुल रहे हैं तो आप यहाँ पर देख लीजिए कि मेरिट का अनुमान यहीं से पता चल जाएगा कि मेरिट इस बार कितने डाउन होने वाली है। आप इस बात को कान खोलकर सुन लें और मुझे कमेंट बॉक्स में अपने नंबर लिखना, किस शिफ्ट से हैं और कौन सी कैटेगरी है, बस इतने ही मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना। इससे मैं आपका एनालिसिस और अच्छे ढंग से करूँगा और ये भी लिखूँगा और उस पर आपको अगली नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताऊंगा कि मेरिट आपकी कहां पर जाने वाली है। जिस जिस कैटेगरी से हों, जिस शिफ्ट से हों, अपने नंबर और कैटेगरीज वाइज और यानी शिफ्ट, ये तीन चीज़ें आपको कमेंट बॉक्स में लिखनी है। उसके बाद उनको मैं एनालिसिस करूंगा, लिखूंगा और अगली नेक्स्ट वीडियो को उसका परसेंटेज एवरेज निकाल करके आपके सामने प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि यहाँ पर आप मेरिट सोच सकते हैं कि उम्मीद से ज़्यादा भी कम जाने वाली है। अब हम बात करते हैं आपकी कट ऑफ के बारे में दोस्तों। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेल की कट ऑफ इस बार कितने जाने वाली है, वो भी विदाउट विदाउट नॉर्मलाइजेशन के। अगर इसमें नॉर्मलाइजेशन होता है तो आपका किस्मत बहुत अच्छी साथ देगी, क्योंकि जनरल में किसी बच्चे के अगर कम से कम बयासी क्वेश्चन बन रहे हों, आप प्लस माइनस यहाँ पर तीन कर लीजिए, क्योंकि इस बार आपका पक्का सिलेक्शन इस भर्ती के अंदर होने वाला है। और उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ भर्ती में यहाँ पर आप देख लें, अगर किसी भाई के या किसी स्टूडेंट छात्र के यहाँ पर उनासी क्वेश्चन अगर ओबीसी के बन रहे हैं, उनासी क्वेश्चन अगर ओबीसी में सही बन रहे हैं तो वो भी यहाँ पर प्लस माइनस तीन कर ले, क्योंकि इस बार इस बार मेरिट उम्मीद से भी ज़्यादा डाउन जाने वाली है। अब बात करते हैं सतहत्तर जो एससी कैटेगरी से आते हैं, अगर सतहत्तर क्वेश्चन सही हैं वो भी यहाँ पर प्लस माइनस तीन कर लें, क्योंकि उनका भी सिलेक्शन इस भर्ती के अंदर होने वाला है दोस्तों। क्योंकि जिन बच्चों के यहाँ पर एडमिट कार्ड शो हो रहे हैं वो आप देख सकते हैं कितने नंबर पर ये एडमिट कार्ड खुल रहे हैं, इससे ही मेरिट का अंदाज़ा लगाया जा सकता है दोस्तों, क्योंकि आपके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है कि आपका नंबर यहाँ पर पक्का आ जाएगा। अब हम बात करते हैं एसटी कैटेगरी की। यहाँ पर बहत्तर क्वेश्चन अगर एसटी कैटेगरी से सही है तो वो भी इस बार अपना पक्का सिलेक्शन समझ लें। यहाँ पर भी आप प्लस माइनस कम से कम तीन कर लीजिए दोस्तों। ये सौ परसेंट मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूँ कि जिन बच्चों के यहाँ पर एडमिट कार्ड आए हैं वो निसंकोच निसंकोच होकर के धैर्य रखें, क्योंकि एडमिट कार्ड उनका पक्का पक्का आने वाला है और सिलेक्शन भी अपना वो पक्का समझें, क्योंकि study everytime आपको सही और सटीक जानकारी देता है। यहाँ पर कोई फेक न्यूज़ नहीं दी जा सकती दोस्तों। तो दोस्तों आप बने रहें वीडियो के साथ, वीडियो को लास्ट तक देखा करें। अगर दोस्तों आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे आने वाली नेक्स्ट वीडियो आपको मिल सके। अब दोस्तों बात करते हैं फीमेल कैटेगरी की। फीमेल कैटेगरी की कट ऑफ इस बार कितनी जाने वाली है वो भी इस वीडियो में देख लीजिए। जनरल में अगर किसी फीमेल कैटेगरी या गर्ल्स के तिरसठ क्वेश्चन सही बन रहे हैं और प्लस माइनस इसमें दो कर लें तो वो आपका इस बार पक्का सिलेक्शन होने वाला है, कोई नहीं रोक सकता। आपकी मेरिट जो पिछली बार इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस वाली भर्ती में गई थी उस पर आपका अस्सी क्वेश्चन पर ही सिलेक्शन हो गया था, क्योंकि सबसे बड़ा इसमें रोल था तीस से लेकर के कम से कम पचास नंबर का नॉर्मलाइजेशन आप देख सकते हैं, तीस से पचास नंबर का आपको नॉर्मलाइजेशन मिला था। और इस बार भी भर्ती में कम से कम तीस से चालीस नंबर का नॉर्मलाइजेशन इस बार भी मिलेगा। आपसे कोई भी कहे कि नॉर्मलाइजेशन नहीं मिलेगा, पक्का हंड्रेड वन परसेंट नॉर्मलाइजेशन आपको मिलेगा। आप यहाँ पर देख लीजिए, अगर ओबीसी के अंदर अगर इकसठ क्वेश्चन बन रहे हैं वो भी प्लस माइनस दो कर लें तो भी आपका इस बार सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता, वो भी फर्स्ट मेरिट में आने के पूरे पूरे चांसेस बन जाएंगे। क्योंकि पिछली बार जो सेकंड मेरिट गई थी वो आप देख लें सत्तर क्वेश्चन यानी एक सौ चालीस, उसके बाद आप नॉर्मलाइजेशन लगा लें, तीस से चालीस नंबर इंक्रीज कर लें, उसमें नॉर्मलाइजेशन के एक सौ अस्सी नंबर बन जाते हैं। तो सबको पिछली बार भर्ती में नॉर्मलाइजेशन मिला था, इस बार भी आपको पूरा नॉर्मलाइजेशन मिलेगा। अब बात करते हैं एससी कैटेगरी की। अगर अठहत्तर क्वेश्चन यहाँ पर सही हैं।
अगर यहाँ पर अठहत्तर क्वेश्चन सही हैं तो वो भी, अरे सॉरी, यहाँ पर अठहत्तर नहीं होना चाहिए, यहाँ पर कम से कम आप मान लीजिए यहाँ पर उनसठ, ये गलती से मुझे टाइपिंग हो गई है, यहाँ पर उनसठ क्वेश्चन मान लीजिए, अगर उनसठ क्वेश्चन आपके सही हैं एस सी कैटेगरी से तो आपका सिलेक्शन पक्का कन्फर्म हो जाएगा। और यहाँ पर आप अपने सत्तावन क्वेश्चन यहाँ पर कर लें एस टी कैटेगरी से, ये मुझे टाइपिंग मिस्टेक हुई है तो दोस्तों इसके लिए सॉरी, कोई बात नहीं। तो मैं आपके लिए बता रहा हूँ यहाँ पर सत्तावन क्वेश्चन प्लस माइनस दो कर लें, क्योंकि इस बार आपकी मेरिट उम्मीद से भी ज़्यादा डाउन जाने वाली है। मैंने आपको बता दिया है नए सर्वे के आधार पर। आप भी अपना कमेंट बॉक्स में हमें नंबर लिखना, किस कैटेगरी से और किस शिफ्ट से, वो हम एनालिसिस करेंगे। और आप टेंशन ना लें, क्योंकि इससे तीस से चालीस नंबर का नॉर्मलाइजेशन आपको पक्का मिलने वाला है। जिनके admit card खुले खुले हैं वो भी हमें कमेंट बॉक्स में लिखना और रजिस्ट्रेशन नंबर भी लिखना, क्योंकि हमें पता चल सके चल सके फीमेल कैटेगरी से कितने नंबर पर, यानी कितने रजिस्ट्रेशन नंबर से शुरू admit card शो हुए थे, हमें इसकी जानकारी नहीं है। तो दोस्तों study everytime चैनल पर आप कम से कम उन्हें कमेंट बॉक्स में लिखना। तो दोस्तों मैं इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बहुत ही सर्वे के आधार पर मेरिट बताई थी कि इतनी कम जाने वाली है। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, दो सौ का टारगेट है आपका लाइक का। तो दोस्तों मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर, क्योंकि वीडियो के साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ दोस्तों, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करा करें, क्योंकि हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है जो आप लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, मस्त रहें। एक हमारे नरेंद्र कुमार जी हैं, उन्होंने हमें पिछली वीडियो में इतना अच्छा कमेंट किया था कि मैं उनको बहुत बधाई देना चाहता हूँ। study everytime चैनल की तरफ से उनको बेस्ट ऑफ लक, क्योंकि उन्होंने मुझे बहुत अच्छा कमेंट किया था। मैं आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों। तो नरेंद्र कुमार जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने लिखा था सर जी हमारे लिए तुम पूज्य हो, तो study everytime तक की तरफ से आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक कि आप इस बार सिलेक्शन हो जाए अगर आपके अच्छे नंबर बन रहे हैं, क्योंकि ऐसे बच्चों की सोच बहुत अच्छी होती है। आपके लिए कॉन्ग्रेचुलेसन study everytime की तरफ से और इस निखिल यादव सर की तरफ से आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों कि आपने हमें सराहना भरा कमेंट किया। आप समझते हैं हमारी नॉलेज को दोस्तों, हम छात्रों को अच्छी से अच्छी न्यूज़ देते हैं, यहाँ पर गुमराह नहीं करते हैं। study everytime एक ऐसा चैनल है, अगर आपको लगता है कि सर हमें हेल्पफुल जानकारी देते हैं तो हम ऐसे ही आपको लिए पल पल की अपडेट लाते रहेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जब तक के लिए खुश रहें, मस्त रहें। तो दोस्तों thank you.